स्थानीय नगर पंचायत के मेयर पद के लिए चुनाव काफी प्रतिष्ठित हो गया है और चयन प्रक्रिया शुक्रवार को हुई है। यहाँ कांग्रेस बहुमत वाली पार्टी है। कांग्रेस की ओर से हर्षा इंदुरकर के मेयर पद के नामांकन पर मुहर लगी है। हालांकि कांग्रेस में कई लोग उपाध्यक्ष पद की जीत के लिए पार्टी नेताओं की पैरवी कर रहे हैं।
कांग्रेस की हर्षा इंदुरकर ने सोमवार को मेयर पद के लिए नामांकन दाखिल किया। मेयर का पद अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हुआ। इस चुनाव में 17 सीटों के लिए वोटों की गिनती 20 जनवरी को हुई थी। 17 में से कांग्रेस के 8, राकंपा के 4, भाजपा के 4 और एक निर्दलीय है। आठ कांग्रेस पार्षदों के चुनाव के साथ ही उन्हें हाशिए पर बहुमत मिला। हालांकि कांग्रेस में निर्दलीय उम्मीदवार विद्या ताई लेंडे की वापसी के साथ कांग्रेस की ताकत बढ़कर नौ हो गई है। बहुमत के आंकड़े के बावजूद रूसी मुद्रास्फीति की वजह से संभावित खतरे से बचने के लिए कांग्रेस ने एनसीपी के दो पार्षदों के साथ स्पष्ट बहुमत की ओर कदम बढ़ाया। कांग्रेस ने नौ सदस्यीय समूह को पंजीकृत किया। इसको बताया गया समूह के नेता अमित ठवकर, हर्षा इंदुरकर, निशा घुमरे, सरीन शंभरकर, शारदा दूधपचारे, मयूर तालेकर, रुपेश मेश्राम, शीतल येलने और विद्या लेंडे। विधायक राजू पारवे ने सारे फॉर्मूले अपने हाथ में लिए और इस बात का ख्याल रखा कि कहीं कांग्रेस में हाथापाई ना हो जाए। आरक्षित पद के लिए कांग्रेस समूह में अनुसूचित जाति एकमात्र महिला पार्षद है, तो महापौर के लिए तस्वीर लगभग साफ है। बीजेपी की ओर से नेहा मंसारे ने भी मेयर पद के लिए आवेदन किया है। प्रक्रिया में आवेदनों को इंदुरकर वैध घोषित कर दिया गया है। उम्मीदवार मेयर पद के लिए घोषित किया। आज शुक्रवार को पद के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की समय सीमा सुबह साढ़े आठ बजे से साढ़े दस बजे तक हुआ। उपस्थित उमरेड विधानसभा क्षेत्र के आमदार राजू पारवे, उप विभागीय अधिकारी, मुख्य अधिकारी मैडम मनोज तितरमारे, केने सर, कैलाश चौधरी, सचिन घुमरे, विलास राघोरते वासनिक उपस्थित थे। कुही से INBCN NEWS के लिए संजय अतकरी की रिपोर्ट।